जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने का बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान MCX पर कॉटन 49,000 के उपर कारोबार करने के बाद गिरावट की और कारोबार करती दिखाई दी थी लेकिन विदेशी बजारों में कॉटन में फिर से तेजी लोटी है, जिससे घरेलू कॉटन की कीमतों में भी सुधार देखने को मिला है MCX पर कॉटन में एक हफते में 6% की तेजी देखने को मिली है बादार के जानकार, केडिय एडवाइजरी के मैनेजिंग डेरेक्टर अजे केडिय का कहना है कि कॉटन इंटरनेशनल मार्किट में लगभग 136 सेंट का हाई लगा चुकी है वही कच्चे तेल में तेजी देखने को मिल रही है कच्चे तेल में तेजी का असर मैन-made फाइबर को मिलता है और इस समय कॉलिस्टर महंगा है जिसका सपोर्ट कहीं न कहीं कॉटन की कीम्तों को भी मिल रहा है विदेशों के साथ भारत में भी कॉटन की क्रॉप इस बार कम रही है उची कीम्तों के चलते कॉटन की डिमांड जादा नहीं दिख रही है लेकिन अगर बाकी फैक्टर्स कॉटन को सपोर्ट करें तो कॉटन में 44,000 तक का भी स्थर दिख सकता है वह इंटरनेशनल मार्किट में कॉटन 136 सेंट हो चुकी है और आगे 140 सेंट भी होने की संभावना बन सकती है व्यूर्ट पोर्ट, माकेट टाइम्स, टीवी सकता है झाल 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 झाल